जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर ADHYAYANMANTRA के यूट्यूब चैनल पर। हम ROHIT VAIDWAN हैं, आप हैशटैग बच्चा पार्टी हैं। पीछे एनवीएस योग्यता फॉर प्रिंसिपल पीजीटी टीजीटी। मतलब आप में से बहुत सारे लोग परेशान थे इस चीज को लेके कि हमारा ये नहीं पता चल पा रहा हम एलिजिबल हैं कि नहीं, तो मैंने इसको बड़े आसान शब्दों में आप लोगों के सामने रखने की कोशिश की है। और कल से हम अपनी क्लासेस शुरू कर रहे हैं एनवीएस 2020 के डेमो के आधार पर। तो कल जनरल पेपर के डेमो में टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास होगी मेरे साथ दोपहर में कितने बजे? 3 बजे, है ना। तो कल दोपहर में आपसे मुलाकात होगी मेरी कितने बजे? 3 बजे, एक बेहतरीन क्लास के साथ, जिसमें आप देखेंगे कि एनवीएस का जो आपका कहीं पर 10 नंबर का, कहीं पर 20 नंबर का जो टीचिंग एप्टीट्यूड आता है उसमें हम लेके चलेंगे बाइलिंगुअल रूप से। ये आपको तो ये क्लास ऐसी होगी हर एक बच्चा ले सकता है, इसे क्या है, वो सीटेट वाला हो, डी ट्रिपल सी वाला हो, ए डबल एस वाला हो, सब लोग इसके साथ जुड़ सकते हैं कल दोपहर में 3 बजे। सर आपको कौन नहीं जानता। अच्छा जी, तो इसके बाद यहाँ से आ जाते हैं। बाकी मेरे बाद आपसे जो है एनवीएस में मिलने आएंगे टीजीटी पीजीटी इंग्लिश के साथ आपके तिवारी सर, जो आपको देंगे सब्जेक्ट क्लास 4 बजे। तो आपको कल बैक टू बैक 2 क्लासेस मिलेंगी एनवीएस की, जिसमें एक मेरे साथ होगी और दूसरी क्लास होगी आपकी किन के साथ, आपकी दूसरी क्लास होगी तिवारी सर के साथ। और अब फिलहाल आज की क्लास शुरुआत करते हैं, जिसका हमने इंतजार किया था, जिसके बारे में हमने कल जिक्र किया था। ये है PEDAGOGY पीवाईक्यू मिलाप, CTET, REET, super TET, KVS, A double S, DSSB and other teaching exam के साथ, जहां पर आपको आज ना हर एक एरिया से कुछ प्रश्नों को मैं लाया हूं, जिसमें अलग-अलग एग्जाम से वो सवाल है, तो आप उन्हें पाएंगे और उसके बाद देखेंगे हाँ कुछ नया है। क्योंकि मैंने अभी सीटेट की शुरू शुरू नहीं की प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स वाली, क्योंकि अभी काफी टाइम है, नोटिफिकेशन ही नहीं आया, तो अभी से प्रीवियस कराने का कोई फायदा है नहीं। ठीक है, तो यहां आपके सामने आज के लिए करते हैं क्लास शुरू, आ जाइएगा। ये टेस्ट कितने टाइम के अंदर हो जाता है? अब आ, बेटा वो तो एक आज का जो होगा कोशिश करेंगे हम इसे भी 30 से 40 मिनट के अंदर करने की पूरी पूरी कोशिश है। तो अगर आप तैयार हैं तो बस जय माता दी ना बोल के एक बार जय हिंद बोल दीजिएगा और क्लास शुरू करते हैं। आर यू रेडी? बताइएगा। हम्म? हम्म। डन, रेडी भाई? आ जाओ फिर फटाफट। हम्म, मैं भी एक बार देख लूं तुम तक खबर पहुंचा दी क्या? हो गया, हो गया, हो गया, बिल्कुल बिल्कुल।
चलो जी, ये रहा आज का पहला सवाल जो आ रहा है आपकी स्क्रीन पर आप लोगों के सामने। आ, सुभद्रा दस, चलो नाम हो गया भाई। मैसेज नाम आज जिसका एक बार आँख बंद करके मैं ना ऐसे आँख खोलूँगा तो जिसका पहली बार मेरे सामने नाम होगा हम उसे कोशिश करेंगे कई बार रिपीट करें, तो बच्चों में हम आज उसका नाम ले लेंगे, ठीक है। तो जैसे ही आँख खोलते हैं तो हमारे सामने एक नाम आता है अमिता सिंह। क्या नाम आता है? अमिता सिंह। तो अमिता सिंह का नाम लेके चलते हैं। अमिता और रितु चौधरी दो नाम आए हैं, चलेगा। ये रहा भाई आज का पहला सवाल और आज इनकी अंतिम तिथि है भाई इस डिस्काउंट की। कल से आपको फ्लैट आगे वाले प्राइस मिलेंगे, पीछे वाले में नहीं। फिलहाल ये रहा आज का पहला सवाल। तो पहला सवाल लाए हैं हम वहाँ से जो आया था एम एस टी ई टी। तो महाराष्ट्र में ये टेस्ट हुआ और इसके बारे में पूछा गया आपके सामने कि knowledge of educational psychology enables the teachers to, कि शैक्षणिक मनोविज्ञान का ज्ञान शिक्षक को किस प्रकार सक्षम बनाता है, आपको ये बताना है option number A B C D में आधार पर। जी हाँ जी, तो आप इस सवाल के साथ जब जा रहे हैं तो ऑप्शन नंबर आपने चुना है इसके लिए सी या डी। तो देखते हैं, पहला कहता है इवेल्युएट करेगा स्टूडेंट को अच्छे तरीके से, दूसरा कहता है डिसिप्लिन करेगा, तो ये तो निगेटिव हो गया मेरे बच्चे, इसको तो वैसे ही हटा दो। तीसरा कहता है आप समझेंगे बच्चे को बहुत बेहतर तरीके से, जा रहा है, हाँ हाँ चला जा, तो अंडरस्टैंड करेगा, ये बात क्या है, पॉजिटिव, बहुत बढ़िया। और तीसरा कहता है टीच द करिकुलम बेटर। तो देखिए अगर आप एजुकेशनल साइकोलॉजी को नॉलेज जो है वो इनेबल करती है किसकी, टीचर को, तो टीचर को अगर बात होगी तो इसका मतलब समझेगा किसे, आपको, और अगर आपको समझेगा तो क्लास का रूप क्या होगा, बढ़िया, और अगर रूप बढ़िया होगा तो इसलिए सवाल का जो जवाब होगा वो बेहतर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो जिन्होंने सी चुना वो बहुत बढ़िया। नंबर दो आज का जो हमारे बिहार टेट पेपर वन क्लास एक से लेके चार दो हजार ग्यारह का सवाल है, जिसमें हमने आपसे पूछा है ये वाली बात कि बताइएगा if the student will do most the work with his own hand then the student will.
मतलब जो बच्चा है वो सारे के सारे जो काम है वो अगर अपने हाथों से स्वयं कर रहा होगा तो इस प्रकार का जो छात्र होगा वो किस आधार पर आपके सामने आएगा, वो आपको क्रिएट करेगा आपका सेल्फ रिलायंस। दूसरा कहता है इंक्रीज करेगा फिजिकल स्ट्रेंथ को, इंक्रीज करेगा मेंटल पावर को, और स्पिरिट बढ़ेगी उसके अंदर हार्ड वर्क की और उसको एक्वायर्ड करने की भावना जागृत हो जाएगी। जी जी बहुत बढ़िया। सवाल नंबर दो की तरफ आप जब बढ़ रहे हैं तो आप इस तरफ बढ़ते हैं तो दो का जवाब option number A B C में से क्या है। देखो भाई, अगर आपने किया है, यहाँ स्टूडेंट है जो क्या करता है अपने आप से, देखो जो इंसान अपने हाथों से काम करे इसका मतलब ऐसा नहीं कि भाई वो हाथों से काम कर रहा है, हाथों का काम है कि उसके अंदर लर्निंग बाय डूइंग का जो कॉन्सेप्ट है वो डेवलप हो गया। और जब बच्चे के अंदर लर्निंग बाय डूइंग का कॉन्सेप्ट डेवलप हो जाएगा तो एक बात क्रिएट है कि वो किसी के सहारे नहीं, वो अपने सहारे आएगा। इसके अंदर इसका आत्मनिर्भरता जो है उसके अंदर क्या हो जाएगी, पैदा हो जाएगी, तैयार हो जाएगी। इसलिए इस सवाल का चौहत्तर प्रतिशत लोगों ने अगर जवाब दिया ऑप्शन नंबर ए तो बहुत बढ़िया, बेहतरीन, शाबाश। नया सवाल इसी बात पर एमपी टेट पेपर वन में आया सवाल था, दो हज़ार ग्यारह साल था। उसने आपसे पूछा है इस बारे में कि social development of an infant depend on, कि सामाजिक जो विकास होता है किसी भी इन्फेंट का, किसी भी नवजात शिशु का, वो किस बात पर आधारित होता है, बताएं। आपके सामने नंबर तीन है बेटा। आपको ना प्लीज ये जो डाइट थ्री एट फोर टू इन पता नहीं क्या नाम लिख देते, एक तो नाम नहीं लिखते उसमें ना, वो फाइनल ईयर केवीएस के नोटिफिकेशन तक का वेट करना पड़ेगा फिर आपको। जी बेटा CDP तुम लोग क्या करते हो, तुम लोगों को ना ऐसी आदत होगी कि यूट्यूब पे जो चल जाता है ना तुम उसे ही चाहते हो कराना। अरे अभी सीटेट का नोटिफिकेशन नहीं आया तो अभी से प्रीवियस क्वेश्चन पेपर करके क्या करोगे यार। REET के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में दिन में पांच चार आठ बजे करा ही रहा हूं। अजय यादव आठ बजे आना था बेटा। चलो यहां देखो, इन्फेंट डिपेंड करता है on the love and belonging that the child receive, कि भाई जो प्यार प्राप्त करता है बालक, एक तो इस बात पर। दूसरा कहता है इंटरेक्शन करता है किसके साथ, अदर, दूसरों के साथ। तीसरा कहता है उसकी जो एबिलिटी है वो अट्रैक्ट करती है attention to other to himself, कि आओ मेरे पास आओ। और कहता है तीसरा सभी के सभी को लेके जाओ। तो देखो इस सवाल के जवाब के साथ ना अगर गड़बड़ करोगे, छोटा बालक प्यार का भूखा, बिल्कुल सही बात। वो दूसरे हेले लु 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 लु, तो ऐसे तुमने देखा ना, वो एक पहले की रिंगटोन भी लगा करती जब फोन हेले लु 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 लु, पता नहीं आती थी, तो वो मेरे को ना एज it is याद, तो वो ऐसे दिमाग में हेले लु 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 इस तरह चलती रहती थी। तो इसी तरीके से क्या होगा, तुम छोटे बच्चों को ऐसे ले ले मेरा बीता मेरा छोना मेरे टालू, है ना, इस तरीके से करते हो। और वो क्या करे, his ability to attract the attention to other होगा। इन्फेंट डिपेंड करता है उसको सोशल डेवलपमेंट क्या होगा कि हाँ भाई वो दूसरों को आप, आप क्या करेगा, उसकी तरफ दौड़े आएंगे, मिलेंगे, जानेंगे उसको। कुछ बच्चे होते हैं, तुमने नहीं देखा हमारे यहाँ कुछ एक तो बच्चा होता है वो जो रोतड़ू होता है, एक बच्चा होता है जो किसी की भी गोद में जाके खुश हो जाता है। तो जो गोद में जाके खुश होने वाला बच्चा होता है ना, उसे सब लेने की कोशिश करते हो जो, और वो रोता रहता है ना, उसे लेने के फिर रोता रहेगा तो क्यों लेंगे भाई, है ना। तो इसलिए सवाल का जो सही जवाब होगा बेटा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, किसके द्वारा दूसरों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की क्या है, क्षमता पर है। बढ़िया स्माइल देगा, पास करेगा, आप खुद ही दौड़े चले जाओगे उसके बाद। तो इसलिए इस सवाल का जवाब होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी। तो जिन लोगों ने डी जवाब दिया वो बिल्कुल क्या है, सही है। चलो आप आ गए नंबर तीन के बाद नंबर चार पर। REET छह से आठ दो हजार पंद्रह का सवाल है, पूछना चाहता है ये कि this stage is also called the time of pseudo maturity, बताइएगा। तो जो मिथ्या परिपक्वता है, आपको ये भी बताना है कि ये जो मिथ्या परिपक्वता वर्ड है ये किस साहब ने बोला था, किसने बोला था इसके बारे में कि मिथ्या परिपक्वता जो बच्चे में आती है, ये शब्द किस मतलब साइकोलॉजिस्ट ने यूज किया था। रूबी बेटा रोज परेशानी होगी, पोल क्लोज करिएगा, डिस्टरबेंस होता है, किसी को मजा आता है, किसी को डिस्टरबेंस होता है, क्या करें बालक। बेटा आप जो भी हैं प्लीज, या तो अगर आपने इस बार एक बार भी कॉपी ये मैसेज बार बार पेस्ट किया ना, ये तनु बरोती रॉक स्टार बेटा बोल दिया, हाँ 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 ठीक है, प्लीज देखो ये वाली बात जो है मिथ्या वाली बात है, तो इसका मतलब मिथ्या वाली बात है, उसी तरीके से समझो, से भी याद रखोगे। ये जो शब्द जैसे बाहरी दिखावट के बारे में बोलते हैं रोज साहब, उसी तरह इसके बारे में बात करते हैं हमारे कौन साहब। पहले तो ये शब्द दिया है किसने, रोज साहब ने, आर ओ डबल एस वालों ने, ठीक है। और ये जो आता है ये इन्फेंसी, चाइल्डहुड, एडोलसेंस और एडल्टहुड में है। अब अगर इस सवाल को देखोगे चार को, तो इसका सही जवाब यहां पर क्या होगा, चाइल्डहुड। लेकिन अगर इसे और थोड़ा सा आगे लेके चलोगे तो क्या लेटर चाइल्डहुड हो सकता है, हाँ या ना, बताएं। बिल्कुल रोज साहब की ये बात है और इसका जवाब क्या होगा, आपने चाइल्डहुड बिल्कुल सही दिया। चलिएगा आगे बढ़ेंगे नए प्रश्न की ओर, और जो नया प्रश्न है वो चार के बाद ये रहा पांच नंबर। एमपीटेट का सवाल है भाई, और सवाल क्या पूछे तो वो कितना बढ़िया सवाल है। आप इस सीरीज में पाएंगे जो क्वेश्चंस हैं उनके लेवल के हिसाब से और उनके जो समझ है आपको ना एक PEDAGOGY का डीप नॉलेज देके चलेगी। पहला, It is generally seen that the child is different from his parents in a few ways. It can be analyzed by whose genetic law. तो आप जब हेरिडिटी का नियम पढ़ते हैं हेरिडिटी इन एनवायरनमेंट में, तो मेंडल साहब भी इसके बारे में बताते हैं, कुछ लोग और भी इसके बारे में बताते हैं। नॉर्मली हम चार सिद्धांत पढ़ते हैं, रिग्रेशन का, सिमिलैरिटी का, और उसके अलावा दो आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं मेरे को। आपको मुझे ये बताना है कि जब आप कहने हैं कि चाइल्ड जो है अपने जो different from his parents in a few ways, मतलब अपने माता पिता से कुछ हिस्सों, कुछ तरीकों से बिल्कुल क्या है, अलग है, तो आप इसे कौन से उसके साथ नियम के साथ लेके चलेंगे, ये आपसे पूछा जाए। हाँ जी बेटा होगी। तो देखो इस बात को हमेशा याद रखिएगा, जो जर्मन प्लाज्म थ्योरी है उसको तो हटा दीजिएगा, जो दूसरे वाला रिग्रेशन, रिग्रेशन इसका मतलब आप क्या है, रिग्रेट कर रहे हैं किसी चीज से, क्या कर रहे हैं, आपको रिग्रेट है, आपको क्या है, आप उससे आ, क्या तवर वो नहीं रखते, क्या बोलते हैं उसको, तकल्लुफ नहीं रखते, आप उससे क्या है, मतलब आपकी और दूसरी बात से सहमति नहीं रखते, तो इसलिए सिमिलैरिटी रखोगे तब तो ठीक बात है। तो यहाँ पर जो होगा रिग्रेशन वाली बात, कई बार तुमने ये देखा होगा ना, तो तुम लोगों को तुम्हारे मम्मी पापा ने कई बार ये बोला होगा, तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें कई बार ये वाली बात बोले होंगे, तेरे को तो हम मंदिर की सीढ़ियों पे से उठा के लाए थे। तो ये वाली बात ना सोचना और समझना, मम्मी पापा से पूछना, कहीं रिग्रेशन वाला ही तो नहीं बालक में, है ना। और कोई बच्चा कहता है ये मेरा बच्चा बिल्कुल मेरी लाल, मेरा चेहरे पे मिलता है, मेरे आंख पे मिलता है, इसकी आंखें मेरे जैसी है, तो याद रखना सिमिलैरिटी वाली है, ठीक है। आ जाओ फिर इसी बात पर चलेगा, इसका जवाब ऑप्शन नंबर बी। आगे देखो, किताब का प्रचार है, जो चाहिए वो ले लीजिएगा, विचार नहीं मिलते, रिग्रेशन वाली बात थी। Number six, how learning affect the personality of a child the most. आपसे राजस्थान टेट का पेपर था, 2012 में आया सवाल था, और उसने कहा ये वाली बात कि जो बच्चे की पर्सनैलिटी है, लर्निंग उसे कैसे इफेक्ट करती है, आपके सामने पूछा गया है। उससे रिलेटेड नीचे चार सिद्धांत दिए गए हैं कि बालक के व्यक्तित्व को किस प्रकार का अधिगम सबसे ज्यादा प्रभावित करता है। सर आप वीक क्यों नहीं हो रहे यार, इस बच्चे को ब्लॉक करो यार, ये सुनने की बजाय ना मतलब बेशर्मी हद होती है यार, उसी का मैसेज दिख रहा है मेरे को, मतलब कौन है ये सीरियसली सवाल ये पता नहीं, ऐसा लगता है कि क्या करते हैं। देखो आप जो भी हैं, लास्ट वार्निंग है बेटा प्लीज, आपसे जब बोला ये केवीएस के नोटिफिकेशन के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, फाइनल ईयर में कॉम्बिनेशन नहीं, आपने दो साल पढ़ा होगा बन जाएगा, प्लीज ऐसे पढ़ाई को डिस्टर्ब मत किया करो यार, तुम पढ़ाई बहुत डिस्टर्ब करते हो सीरियसली। चलो रेखा कल से, मंडे से होगी बेटा, कल से भी होगी। नंबर सिक्स का जवाब दीजिएगा, और सिक्स का जवाब अभिषेक आनंद कहते हैं सर बी लगाइएगा। मेरा दिल भी अभिषेक के साथ जाने को कर रहा था, फिर मैंने सोचा क्यों जाऊं अभिषेक के साथ जब बहुत सारे लोगों ने बी दिया है, साहिबा ने भी दिया, हेमलता ने भी दिया है, राकेश ने भी दिया है, कनु प्रिया ने दिया है, है ना, और इनके साथ निगम ने भी बी दिया है, तो हम सोचते हैं फिर सबके साथ ही चले जाते हैं, क्यों एक के साथ चले।
चलेगा। तो जिन लोगों ने सवाल का ज्यादा इमिटेट करना या अनुकरण वाला, वो बिल्कुल क्या है सही कि how learning affect the personality of the child the most, सबसे ज्यादा आप किसी का क्या करते हैं अनुकरण। मान लीजिएगा जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं और आप उस चीज को लेके चल रहे हैं अनुकरण, तो यही तो बात है। इसका अंदर जो हमारे एल्बर्ट बेंड्यूरा साहब हैं वो भी तो इसी बात को करते हैं, और अगर वो इसी बात के साथ चलते हैं तो जवाब का ऑप्शन नंबर बी। सात वाला नंबर सवाल है, सीटेट पेपर टू में आया था, 2013 साल था। पहला the extinction of the reaction is more difficult after which of the following. देखो सबसे बड़ी बात, धोखा क्या होता है बहुत सारे एग्जाम में, जैसे सीटेट के सिलेबस में कभी भी पेवलोव का जिक्र नहीं आता, और जिनको पेवलोव नहीं, नहीं पढ़ा उन्हें कभी एक्सटिंक्शन नहीं आता। तो इसका मतलब अगर अकॉर्डिंग टू सिलेबस आप देखोगे तो फिर तो पेवलोव आपको लुटवा देगा, क्योंकि भाई पेवलोव तो आपके सामने आया ही नहीं सिलेबस में। लेकिन इसलिए मैं कहता हूं जब भी पढ़ो ना तो याद रखिएगा, सबसे पहले ये मत सोचा करो कि जो लिखा है वही पढ़ना है, थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ा करो, जितना ज्यादा पढ़ोगे उतना मजा आएगा। जैसे सवाल नंबर सात है, और जो सवाल नंबर सात है इसमें यह कहना चाहता है कि the extinction of the reaction is more difficult after which of the following. अब आप बताइएगा कि इसके बाद सबसे मुश्किल हो जाएगा। पहला कहता है वर्बल रिप्रामिड, तो इसको तो तुम हटा ही दो। दूसरा कहता है कंटिन्यूअस रीइंफोर्समेंट, अगर लगातार देते रहोगे तब भी वाली बात है, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं, ये हटा दो। पनिशमेंट वाली बात है ये। लेकिन बेटा याद रखिएगा जो पार्शियल रीइंफोर्समेंट होता है, आंशिक पुनर्बलन होता है, उसके बाद ये क्या हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है कि जो विलोपन का कार्य है वो क्या होगा, प्रतिक्रिया का विलोप होना निम्नलिखित में से किसके बाद सबसे अधिक कठिन होता है, और वो होता है पार्शियल रीइंफोर्समेंट का। अच्छा क्या होता है पार्शियल रीइंफोर्समेंट, चलिए बताइएगा जरा क्या होता है जी। देखो पार्शियल का मतलब होता है कभी कभी, कॉन्टिन्यूस क्या होता है लगातार, इसका मतलब अनलाइकली इस तरीके। हाँ पार्शियल क्या होता है कि आप उसे लगातार नहीं देते, आप उसे क्या करते हैं कभी कभी करते हैं। और एक बात और याद रखिएगा, ऐसे ना किसी काम को अगर रोज आप लगातार करते रहेंगे तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, लेकिन कभी कभार अगर आप उसे करेंगे तो बढ़िया। इसीलिए बेटा पार्शियल जो रीइंफोर्समेंट होता है उसे बेस्ट रीइंफोर्समेंट का दर्जा भी दिया जाता है, कॉन्टिन्यूस रीइंफोर्समेंट को ज्यादा अच्छा नहीं बोला जाता। अच्छा किसको बोला जाता है, पार्शियल रीइंफोर्समेंट को। ठीक है चलेगा, आगे देखेंगे नया नंबर सात के बाद आठ है। Who propose the concept of goal gradient in problem solving, समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के संप्रत्यय को किसने दिया है? ये UPTET का सवाल है, आया है आपके सामने कब, सिक्स से एट में, अट्ठारह नवंबर 2018 को। जी बताइएगा। ऐसा ही रीइंफोर्समेंट जो कभी कभी दिया जाए, लाइक क्या है, सरप्राइज, बिल्कुल चलेगा।
हिंदी में पढ़ता हूं बेटा। अब देखिए सामाजिक, अच्छा एक चीज और मैं अगर आपसे पूछ लो, आज एक नया सवाल पूछता हूं, चलो एक नया सवाल बीच में हमारे जो एनसीएफ 2005 है वो आप जानते हैं एक उस पर आधारित है जिसे आप कंस्ट्रक्टिविज्म बोलते हैं, है ना, कंस्ट्रक्टिविज्म मतलब संरचनावाद पर। क्या सारे के सारे एनसीएफ कंस्ट्रक्टिविज्म पर आधारित है? यस और नो। मैं आपसे बस एक चीज पूछना चाहता हूं, जो एनसीएफ है 2005, ये तो आपको पता है किस पर आधारित है, कंस्ट्रक्टिविज्म की थ्योरी पर। मैं फिलहाल सिर्फ आपसे ये पूछना चाहता हूं कि अभी तक जितने भी एनसीएफ आए हैं, 75 वाला, 85 वाला, 88 वाला, 2000 वाला, तो क्या ये सारे के सारे कंस्ट्रक्टिविज्म पर आधारित हैं? यस और no. Goal direct goal gradient जो प्रॉब्लम सॉल्विंग में है उसको जो बात करी है वो क्लार्क हल साहब ने की है, ये आपका बिल्कुल सही है। बस मैं आपसे यस और नो में पूछना चाहता हूं जी। Not all, not all, big no, big no, big no, कोई कहता है। अच्छा अगर सारे कहते हैं कंस्ट्रक्टिविज्म पर नहीं है तो फिर तुम ये बता दो किस पर आधारित है, बताओ जरा किस पर आधारित है फिर जी, बताएं जल्दी। देखो दिमाग खोलने वाली सीरीज है ये, मैं बता देता हूं कुछ। नो तो दे दिए जवाब, अब नो से तो काम चलने वाला नहीं है क्योंकि इसके बाद को आगे भी जानना पड़ेगा। तो कंस्ट्रक्टिविज्म पर हाँ, संरचनावाद पर आधारित है, ये तो बात तुमने 2005 संरचनावाद पर आधारित है, ये पक्का पक्का है। लेकिन ये बताओ उससे पहले आने वाले जो हैं वो किस पर आधारित है? अरे तुम्हारे दिमाग की नसें खोल देनी मेरे को अब की बात, तुम चिंता क्यों कर रहे हो? We are back, unique मस्ती, हाँ जी बहुत बढ़िया। एमपी एजुकेशन संरचना पर yes yes yes, A K A K, no no, yes yes, cramming पर, टीचर सेंटर्ड पर, क्रियात्मक पर, कॉग्निटिविज्म पर, रचनात्मक पर, करिकुलम सेंटर पर, नो है, यस है, सबके मैसेज पढ़ दिए। अब देखो मैसेज की रेंज कम होगी तो तुम्हें क्रैमिंग पर थे, डिस्कवरी लर्निंग पर थे, क्रिएटिविटी पर थे, यस। आधे से ज्यादा गूगल ढूंढ के ला रहे होंगे क्योंकि उन्हें पता नहीं होगा, है ना, आधे से ज्यादा जाएंगे ये वाली बात जी। हाँ क्योंकि पहले अपडेट किए थे सर, पता नहीं उससे पहले वाले तो क्यों थे, क्योंकि अपडेट किया था, कोई डिस्कवरी पर था। मेरे बच्चे याद रखना एक बात, ये वाली नहीं पता ना तो चलो आज एक बात और ले लो, इसी बात पे ना तुम्हें मेरे को पेटीएम करना चाहिए दस रुपए का, पर नंबर नहीं दूंगा मैं क्योंकि अभी नहीं, अभी इससे बहुत सारे नए नए सवाल आएंगे। ऐसे तो मैं करोड़पति बना हुआ, फिर करोड़पति के बाद अरबपति बन जाऊंगा, फिर लोग सोचेंगे सामने से हट के पंडित जी ये लो। अरे मेरे बच्चे ना, याद रखना, दिमाग खराब करने वाली बात नहीं मेरे बच्चे। 2005 से पहले जितने भी एनसीएफ आए हैं वो सारे व्यवहारवाद पर है।
किस पर है? बिहेवियरिज्म पर। तो याद रखिए व्यवहारवाद। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि जो 1975 वाला था, 1988 वाला था या 2000 वाला था, वो किस पर आधारित है? वो किस पर है? व्यवहारवाद पर। बाकी जो 2005 वाला है वो है कंस्ट्रक्टिविज्म पर। आगे दिमाग खुल गई, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। कैसा रहा, कैसा लगा सवाल आज का? और इसलिए तो सर दो पेटीएम नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं देंगे बेटा। चलो नया सवाल नंबर 9 देखो। The news of a woman selling her child to obtain food may be understood best on the basis of. CTET 2012 का सवाल है जो आपको बताना है ये वाली बात। जी हाँ, व्यवहारवाद पर आधारित है बेटा। जिसने दिया था बेटा, हाँ सौरभ चौबे आपने दिया था बेटा, बहुत बढ़िया। ठीक है, चलिए बताइएगा। यहां आपके सामने कभी मत भूलना, नई नई जानकारी रोज देता रहूंगा इस वाले बैच में। अब आपके सामने ये वाला सवाल आ गया कि भाई न्यूज ऑफ वुमेन सेलिंग, आपने कहीं से खबर सुनी है? आ, ये वाली खबर सुनी कि भाई जो बच्चा एक माँ जो है अपने बच्चे को बेच, आ, बेच दे रही है किसके लिए? खाने के लिए। तो आपको क्या लगता है किस थ्योरी पर आई थी? जी नो, देख बेटा ये सीधी सी बात है, भूख लगी होगी तो इसको कहते हैं साइकोसोशल सामाजिक वाली बात थी, रीइंफोर्समेंट थ्योरी ऑफ रीइंफोर्समेंट वाली थी, थ्योरी ऑफ हायरार्किकल नीड वाली थी, या साइको एनालिटिकल थ्योरी। बेटा याद रखो, अगर भूख के लिए कोई माँ अपने बच्चे को बेच दे, वैसे तो हिंदुस्तान में क्या पूरे इस पूरे मतलब सृष्टि में ऐसी कोई माँ नहीं बनी जो अपनी भूख के लिए अपने बालक को बेच दे। इस बनाने वाले ने अगर ये सवाल बनाया तो कोई नहीं, हमें बनाने की कोशिश की थी, लेकिन हम बनेंगे नहीं क्योंकि हम बने बनाए हैं, क्योंकि उस माँ ने हमें ऑलरेडी बना रखा है और उस माँ की बनाई हुई दिमाग से हम ये बताते हैं कि ये जो है ये क्या है, थ्योरी ऑफ हायरार्किकल नीड, जिसकी देते हैं आपके सामने मैस्लो साहब, जिसमें आपको कहते हैं कि हर इंसान की अपनी एक शारीरिक आवश्यकताएं हैं और शारीरिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए यहां एक मां ने अपने बच्चे को बेच दिया, जो कभी भी सत्य नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसी मां ना हमने सुनी है और भगवान ना करे कभी ऐसी कभी सुनने को मिले। चलिएगा, इस सवाल का जवाब यहां तक आता है सी। आगे बढ़ेंगे नए सवाल के साथ जो है नंबर 10। चलेगा, तो नंबर आपके सामने 10 है और 10 नंबर को जब आप पढ़ते हैं तो बताइएगा 10 नंबर के साथ ये क्या होगा। To motivate the student towards cleanness, making them a member of cleanness committee reflect क्या? बच्चों को स्वच्छता के लिए प्रेरित करते हुए उन्हें स्वच्छता समिति का सदस्य बनाना प्रतिबिंबित करता है किस चीज की ओर, बताइएगा जरा। जी बताएं।
थोड़ा जल्दी जल्दी स्पीड के साथ चले भाई। तो देखो इस सवाल का जवाब अगर आप दोगे तो मोटिवेट करना है स्टूडेंट को किसके थे सफाई के लिए, तो ये क्या होगा? सोशो कल्चर कॉन्सेप्ट है, ह्यूमनिस्टिक अप्रोच है, व्यवहारवादी अप्रोच है या दिमाग वाले? देखो दिमाग से कोई सफाई तो करने से रहा, क्योंकि दिमाग से तुम चपरासी हो, झाड़ू मारने वाले तो बनने से रहे, तो इसका मतलब एक बात तो क्लियर है, दस का बी डी नहीं होगा। व्यवहारवाद में तुम्हारा ऐसे मोटिवेशन नहीं कि भाई साफ करोगे तो तुम्हें फिर भैया मोटिवेट क्यों करते हैं हम। मानवतावादी अप्रोच मोटिवेशन की है नहीं। यहाँ क्या कर रहे हो तुम, हो रहे हो सोशो कल्चर कॉन्सेप्ट से इंस्पायर, जैसे कहा था ये वाली बात, जैसे क्या है आ, वो नहीं हिंदुस्तान में क्या है, अरे कूड़ा बचाओ वाले कौन सी स्कीम है, स्वच्छ भारत अभियान। क्या है वो? स्वच्छ भारत अभियान। तो इस सवाल का एग्जाम्पल जो है आप देखा होगा लोग के साथ, अभी मैं जब केदारनाथ गया और केदारनाथ के रास्ते से आ रहा था तो एक गाड़ी वाला पान दबा रखा था और ऐसा पुच्चक करने वाला था, मैं सामने खड़ा था। मैंने बोला करियो मत, मैं कहा लोग तो ऋषिकेश में इसलिए आ रहे हैं, यहाँ केदारनाथ की साफ सफाई है, तो बोला, तो उसने तब तो किया नहीं, फिर पीछे से आया घूम के, मेरे को पता नहीं कहाँ से मिल जाते हैं ऐसे। उसके बाद बोला लेक्चर देने वाले तो बहुत मिल जाते हैं, इसको पूरा करने वाले कम मिलते हैं। मैं बोला कोई बात नहीं, लेक्चर कहाँ दे रहे, तू सुधर गया भाई, दूसरे सुधर जाएगी। इतने में एक अंकल जी जिनके दो छोटे छोटे बच्चे इतने वाले, उनके सामने कह रहे बिल्कुल सही कह रहा है गाड़ी वाला, लेक्चर तो देने आ जाते सवाल। मैंने अभी नीचे जाके देखा ऋषिकेश में नीचे दारू पी रहे हैं ना जी गुटखा खा रहे हैं। अरे मैं क्या अंकल जी मैंने कौन सा गुनाह कर दिया इस बच्चे को, इसको नीचे थूकने से मना करा था, आप ये कह देते कोई बात नहीं भाई तू सुधर जा बाकी सुधर जाए, आप ये मेरे को उल्टा के बता रहे हो ये वाली बात कि नीचे दारू, मतलब गलती कोई कर रहा है दूसरा तो तुम उसको देख के गलती करो, पता नहीं जानते नहीं ये वाले बहुत से अजीब सी दुनिया हो रखी है। तो सोशल कल्चर वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। अब तुम्हें रियल लाइफ एग्जांपल देने पड़ते हैं। ये यूनिट तीन तारीख को दोपहर तीन बजे तीन जुलाई को मिलेगी भाई। नंबर ग्यारह आ जाओ। Which psychological fact should be the maximum attention of the teacher in the general class while teaching? तो आपसे पूछा गया है ये वाली बात का जवाब। UPTET पेपर वन में आया, क्लास सिक्स से लेके एट दो हजार सोलह का जवाब है। तो पूछ रहे हैं कि बताइएगा भाई कि को पढ़ाते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक का सर्वाधिक ध्यान किस मनोवैज्ञानिक तथ्य पर होना चाहिए? जी हाँ सही पे टोको, मेरे को मतलब मेरे को ही उल्टा इसने ऐसा सिखा दिया कि जैसे मैंने कोई गुनाह कर दिया उसे बोल के, भलाई का जमाना ही नहीं रहा मतलब, इसीलिए खून फूकता जा रहा है मेरा। हाँ चलो चलो यहाँ सवाल का जवाब दीजिएगा, और सवाल का जवाब बेटा अगर इसमें आएगा तो नंबर ग्यारह किसके साथ, कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं। देखो साइकोलॉजिकल फैक्ट है, should be the maximum attention of the teacher. एक क्लास में मेरे को पता है तुम जैसे बहुत सारे नमूने, तुम जैसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं, तुम जैसे बहुत सारे क्या हैं शिकारी, तुम जैसे नालायक बच्चा पार्टी मेरे पास हो, तो इसका मतलब मेरे बच्चे तुम क्या हो, मेरे पास एक से एक हो, एक से एक बुद्धि वाले हो, अलग से अलग हो, इंडिविजुअल डिफरेंसेस वाले हो। तो एक अध्यापक का सबसे ज्यादा जो जरूरी काम होता है अपनी क्लास में यह ध्यान रखना कि उसकी क्लास एक नहीं है, उसकी क्लास क्या है, अनेक में एक है। क्या बोल रहा हूं मैं, अनेक में एक। तो इसका मतलब वहां इंडिविजुअल डिफरेंसेस को हमेशा देख के पढ़ाया जाएगा। जी बेटा फाइनल ईयर वाले नहीं भर सकते, बाकी मेरी अभी एक वीडियो आ जाएगी दस बजे, वो देख लेना, अपना पता चल जाएगा। नंबर बारह, which of the following is not a type of verbal creativity in children. तो आपसे पूछा जा रहा है डीएसएसबी पीआरटी 2019 का सवाल है। हाँ जी बेटा मैं कमजोर हो गया, कोई बात नहीं, हो जाऊंगा मोटा मैं, चिंता ना करो। Not a type of verbal creativity in children, निम्न में से कौन सा बच्चों में मौखिक रचनात्मकता का एक प्रकार नहीं है? पहला, आप नरेट करेंगे स्टोरी को, कंपोज करेंगे म्यूजिक को, गाना गाएंगे, ओ मेरी महबूबा, ऐसा गाना है ना, ये कौन सा गाया मैंने गाना भी, ये कहीं मैंने सुना था आज, है ना, हाँ मेरे याद आ गया, ठीक है। और उसके बाद क्या है, यूजिंग ए गजट। तो आपसे कह रहे हैं गजट का उपयोग करने वाला, तो बताओ जरा कौन सा होगा। तो जिनका पहला आज की पहली क्लास है वो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके आइए जरूर अगली बार में भी। तो अब देखो इस सवाल के जवाब के साथ कहना चाहते हैं नोट, वर्बल क्रिएटिविटी का कौन सा एक मतलब नहीं है। बारह का जवाब option number A B C D में तुमने अलग अलग दिया। देखो कहानी सुना रहे हो, सही बात है, गाने का कंपोज कर रहे हो म्यूजिक, ये भी बढ़िया बात है, सिंगिंग तो चल रही है वो तो अलग ही लेवल पर है, लेकिन ये जो गजट, जैसे तुम बैठे हो ना मेरी क्लास में, मैं बताऊं तुम में से हरकतें कैसी होंगी, ध्यान से देखो, ये ध्यान ऐसा होगा जैसे पीछे से देखना है तो मेरा मोबाइल, खैर पासवर्ड तो तुम क्या देख पाओगे, आंखों का लगा हुआ है, तो ऐसे चल रहा होगा, ऐसे स्लाइड होगी, ऐसे यहाँ तो चल रही होगी रोहित सर की क्लास और नीचे चल रहा होगा व्हाट्सएप का, ओहो है ना, इधर यहाँ व्हाट्सएप। तो तुम्हारा क्या हो, यूजिंग ए गजट, यही वाला ऑप्शन है ना तुम लोगों का भी। तुम क्या कर रहे हो, एक साथ पढ़ लिया करो, जब मैं पढ़ाऊं तो, तो पढ़ा करो, ये काम मत किया करो, हाँ ठीक है। तो इस सवाल का जवाब बेटा गजट वाला नहीं होगा, यहाँ वर्बल वाला नहीं, ये क्या होगा, राइटिंग में चला जाएगा। फिलहाल इस सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर डी। नया सवाल देखो, नंबर थर्टीन, CTET 2021 पेपर वन, इक्कीस बारह दो हजार इक्कीस दिन था। सवाल पूछा गया ये था कि who dismissed the idea of general intelligence and define intelligence in a term of several distinct set of processing operation। बताइएगा क्या होगा इस सवाल का सही जवाब। हाँ बताओ भाई बताओ। चार्ल्स स्पीयरमैन होगा, एल्फ्रेड बिने होगा। तो मैं बता रहा हूं, मैं तुम्हें अच्छी तरह पहचान गया, तुम्हें पहचानने का ना जितना दमखम तुम्हारे माँ बाप ने इतने सालों में लगाया होगा, मैं तुम्हें पिछले तीन चार सालों में समझ गया, समझ गया कि तुम कैसे हो सकते हो। हाँ तो यहाँ बताइएगा बेटा क्या होगा। अब देखो जरा इसके बारे में बेटा जो जवाब देने वाली बात थी, यहां पर कहना चाहते हैं कि निम्न में से किसने सामान्य बुद्धि के विचार को नकारा और बुद्धि को अनेक विशेष संस्थान संक्रियाओं के पदों के रूप में परिभाषित किया। अच्छा एक बात याद रखना, अनेक विशिष्ट आ गया ना, क्या आ गया, अनेक, सरवल के सवरल के जो है ना बारे में बताने वाला, अनेक के बारे में। एक तो विनय साहब ने बोला कि बुद्धि एक तरीके से काम कैसे, बोला पागल है आदमी, तो एक बुद्धि कैसे काम कर सकते, हमारी बुद्धि तो कोई तरीके से काम करती है। हाँ हमारी तो वहां भी काम करती है म्यूजिक में, हमारी वहां भी काम करती है चालबाजी में, हमारी वहां भी काम करती है।
कि किसको धोखा कैसे देना, हमारी वहां भी काम कर दे, किसको बुराई कैसे करनी। तो बेने की बात कोई समझ में नहीं आई। गार्डनर बोला कि भाई ये तो ऐसे पंछी हैं जिनको पेड़ में क्या लगाना पड़ेगा, तो अलग अलग प्रकार के पौधे हैं, इनके अलग अलग प्रकार की बुद्धि है, और इसी बुद्धि को बताने वाला जो श्रेय चला गया वो तेरह में किसके साथ चला गया, गार्डनर साहब के साथ। और गार्डनर साहब बोले कि बुद्धि भाई एक में नहीं होगी, बुद्धि अलग अलग प्रकार की होगी, किसी इंसान की काटने पीटने में होगी, किसी के हिसाब लगाने में होगी, किसी के प्रकृति की तरफ होगी, किसी के आगे सोचने की होगी, किसी की गाने बजाने में होगी, किसी की वर्बल में होगी। इसका मतलब गार्डनर ने सबसे पहली बार समझा था कि इस बागीचे में बहुत सारे पेड़ हैं और उन पेड़ों की अलग अलग क्या है बुद्धि। इसलिए जब भी अनेक प्रकार की बुद्धि के बारे में कोई प्रश्न तुम लोगों के सामने आए तो बस एक ही नाम याद रखना, गार्डनर गार्डनर गार्डनर। नया नंबर। हरियाणा टेट वाला छोड़ेंगे नहीं बेटा, हिंदुस्तान के किसी टेट को और किसी एग्जाम को टीचिंग वाले को नहीं छोड़ेंगे इस वाले सीरीज में, हरियाणा वाले आगे। तो हरियाणा वालों ने एक सवाल पूछ लिया इस बारे बारे में, और ये पूछा है the most objective method of measurement of personality of a child is, कि एक बालक के व्यक्तित्व के मापन की सर्वाधिक वस्तुनिष्ठ निधि कौन सी है। 2011 का सवाल है भाई, बताओ, वस्तुनिष्ठ पूछा जा रहा है ना ये वाला। कहते हैं प्रोजेक्टिव मेथड है, क्वेश्चनियर मेथड है, सोशियोमेट्रिक है या इंटरव्यू मेथड है, बताओ जरा भाई। लाइक शेयर तो कर ही दिया करो यार, है तुम्हारे भी हाथ अंगूठे नहीं चलते तुम्हारे। अशोक यदुवंशी मेरा बच्चा एक अकेला है जो लाइक शेयर करवाता रहता है मेरे लिए। भगवान भाई तेरे को दो नंबर ज्यादा दे, इन सबसे दो नंबर ज्यादा दे, एक लाइक का एक शेयर का, तूने दो बोला है ना, सब्सक्राइब बोल देगा तो तीन है। चलो तो यहां इस सवाल का जवाब बेटा याद रखिएगा, इस बालक के व्यक्तित्व के मापन के सर्वाधिक अगर कोई आपसे ऑब्जेक्टिव मेथड पूछेगा तो डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव मेथड बेटा ना सोशियोमेट्रिक ना इंटरव्यू ना प्रोजेक्टिव, क्या होगा, क्वेश्चनेयर मेथड होता है। सवाल से सीधा पूछोगे सीधा पता लगा लोगे, क्योंकि बाकी क्या है प्रोजेक्टिव जो मेथड है और सब्जेक्टिव मेथड है। ठीक है, अब ये आगे बढ़ेंगे नए सवाल की तरफ। और देखो मैं तुम लोगों के साथ हंसी मजाक करता हूं ना, तुम्हारे घर में तुम्हारा ऐसा कोई भाई नहीं होगा जिस तरह तुम्हारे साथ मजाक करता होगा, तो बस ऐसे रखो। हाँ, और भाई का मतलब है लड़के लड़कियों दोनों के लिए, ऐसा मत सोचना कि लड़कों लड़कों के लिए। समझ आ गई बात? सवालों का जवाब दो। नंबर पंद्रह आ गया, CTET 2015 का सवाल है, जल्दी जवाब दो। हाँ जी, Which of the following is not a characteristics of gifted child? आपसे पूछा जा रहा है कि गिफ्टेड चाइल्ड के कौन सा, मतलब प्रतिभाशाली जो बच्चे होते हैं उनकी कौन सी एक विशेषता नहीं होती। ये हायर ग्रेड मेंटल प्रोसेस वाले, लोअर लोअर एवरेज वाले, हाई सेल्फ पोटेंशियल वाले या सोल्विंग प्रॉब्लम विद इनसाइट वाले। जल्दी जवाब दे दो भाई इस सवाल का क्या होगा। जो मेरी क्लास में पहली बार आया, बहुत बहुत धन्यवाद भाई। कोशिश करेंगे भैया आपको लगातार बनाए रखें अपनी क्लास में। हम्म।
पंद्रह का जवाब बहुत बड़े मेरे बच्चे, क्या होगा? पंद्रह का जवाब ऑप्शन नंबर बी के साथ अगर तुम दे रहे हो सही है, लोअर एवरेज मेंटल प्रोसेस। शाबाश शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो एक नया सवाल लो इसी बात पर। REET की बेटा ये मैराथन यूनिट वन वाली आएगी तीन तारीख को, तब आना। राजस्थान टेट में एक सवाल पूछा गया नंबर 16 जिसका नाम नंबर है, which one of the following is the store house of those desire which are not fulfilled. मतलब आपसे पूछना है हम यहाँ ये वाली बात कि आपको बताना है ये कि जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह निम्न में से कहां। मतलब तुम्हारे दिल की कुछ इच्छाएं थी है ना, वो पूरी नहीं हुई है। तो नॉर्मली अगर किसी की इच्छाएं पूरी नहीं होती भूत बन जाता है, भूल भुलैया टाइप मूवी आ जाती है, है ना। तो इसी तरीके से आपसे यहाँ पूछ रहे हैं कि अगर तुम्हारी कोई इच्छाएं पूरी नहीं होती तो उसका जो कलेक्शन हाउस है, स्टोर हाउस है, वो कौन सा होगा, बता दीजिएगा। अच्छा स्टोरी सुनाऊं? स्टोरी बस क्लास के बाद याद दिलवाना, हम्म क्लास के बाद दिलवाना याद। बहुत बढ़िया। सोलह का जवाब बेटा एक चीज याद रखना, देखो ईद और ईगो दोनों में हो नहीं सकता। ईगो वाली बात तुम अपने कहीं सुपर ईगो में जरूरत नहीं होती, ये होती है बेटा कहाँ ईद। हाँ ये वही वाला होता है, अपना काम बनता और बाहर में जाए जनता, है ना। अपने को चाहिए सारी की सारी जो हाँ खुशी है वो यहीं से है। तो यहाँ जो ईद होता है वही स्टोर हाउस होता है आपकी उन इच्छाओं का जो आपकी पूरी नहीं, और वही आपको क्या बना देता है, राक्षस बना देता, मंजुलिका, है ना। हाँ तो वो बना देता है। फिलहाल इस सवाल का जो जवाब होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। चलेगा आगे देखेंगे, नया प्रश्न ये रहा नंबर 17, CTET 2021 का सवाल है। पूछना चाहता है आपसे which of the following will be helpful in reducing gender disparities in middle schools, अर्थात माध्यमिक विद्यालयों में लिंग भेद को दूर करने होती निम्न में से कौन सा कदम जो है आप उठाएंगे वो सबसे बढ़िया है। सर रोज ही बोलते हो सुनाते होने कहानी, अरे सुना हुआ ना, पक्का सुना हुआ आज, तुम्हारी कसम सुना के जाऊंगा, आज छोड़ूंगा नहीं। चलो जवाब दो फिलहाल इसका। ये बंद कर दो, ट्रिगर लाइन नीचे जो चल रही है, ये छुपा रही है। हाँ जी, तो ये कहना चाहता है बेटा क्या होगा। हाँ तो नंबर बेटा सत्रह का जो जवाब होगा क्वेश्चन नंबर 17 का ऑप्शन नंबर एबीसी। देख मेरे बच्चे, मैं अपनी क्लास में जाकर जाऊंगा तो सेग्रीगेट, अगर मैं तुम्हें सेग्रीगेट कर रहा हूं ये निगेटिव हो जाएगा। मैं फोकस कर रहा हूं कंफर्म करना जेंडर रोल के साथ कि भाई भूमिकाओं को बल दूंगा कि लड़का करेगा लड़की, ये भी क्या होगा, निगेटिव होगा। पीजीटी में इंटरव्यू होगा बेटा, होगा। इनकरेज करेंगे जेंडर स्टीरियोटाइप फ्लेक्सिबिलिटी। अब देखो हम इनकरेज करेंगे क्या है कि उनके लचीलेपन को क्या करेंगे भाई, सही करेंगे, बिल्कुल सही बात है। और मॉडलिंग करेंगे जेंडर टाइप की, जेंडर टाइप को बढ़ावा देने वाली बात नहीं। तो सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर होगा सी। चलेगा नया प्रश्न है आपके सामने, डीएसएसबी पीआरटी 2019 का सवाल है। आपसे पूछा जा रहा है कि ideal model for problem solving was developed by. अच्छा किसी को अगर पता हो तो इसकी फुल फॉर्म भी बताइएगा। वैसे एक काम करना, इसको कमेंट बॉक्स में देना भाई जवाब। आइडियल जो वर्ड है इसकी फुल फॉर्म बताइएगा, और ये आपको बताना है कि समस्या समाधान का ये जो मॉडल है ये किन साहब ने दिया था, बताइएगा।
जल्दी जवाब दें। परफेक्ट परफेक्ट देखो ये बैलर्ड साहब बेंडूरा है, ब्रेंसफोर्ड है या वाइगोत्स्की है। इस सवाल का जवाब जब देखेंगे अठारह, अब देखो ये सवाल आने लगे हैं आपके किस तरह। ये दो लोग थे, एक का नाम ब्रेंसफोर्ड स्टिन था, मतलब ब्रेंसफोर्ड और स्टिन था। तो यहाँ पर आपके सामने ना आ, तो अगर आप इसे बैलर्ड साहब देंगे तो गलत है, क्योंकि बैलक साहब जो जुड़ जाते हैं वो ये बैलर्ड है, वो बैलक साहब हैं जो आपके साथ जुड़ते हैं। किसके साथ? वो जुड़ेंगे आपके साथ चाइल्ड अप्रिसिएशन टेस्ट में। बेंडूरा जो है मॉडलिंग से जुड़े जाते हैं, ब्रेंसफोर्ड जो जुड़ जाते हैं आइडियल मॉडल से जुड़ जाते हैं, और जो लेव वाइगोत्स्की हैं वो हमारे सोशो कल्चर से जुड़ जाते हैं। फिलहाल आपको मुझे देना है कमेंट बॉक्स में कि आइडल का जो फुल फॉर्म है वो क्या है। अदरवाइज अभी फिलहाल इस सवाल का जवाब है ऑप्शन नंबर सी। तो जिन लोगों ने इस सवाल का जवाब सी चुना है वो बढ़िया है, और गधे कौन से बेंडूरा के चुन रहे हैं वो समझ में नहीं आ रहा है ना। बस इतना बता देता हूं, एक इंडिविजुअल डेवलपमेंट, बाकी तुम देना जवाब आपके घरों पे कमेंट बॉक्स में। हाँ, Ramesh and Ankit have the same IQ of 120। Ramesh is two years younger than Ankit. If Ankit age is 12 years, then the mental age of Ramesh will be. बड़ा एकदम निकालने वाला और बढ़िया सवाल है। पंजाब टेट ने पूछा था, पेपर दो था, क्लास जो है 2011 में पूछा गया। और आपसे पूछ रहे हैं ये वाली बात कि दो बच्चे हैं, एक का नाम रमेश है, एक का नाम अंकित है, दोनों का जो आईक्यू लेवल है वो क्या है, 120 है। रमेश अंकित से दो साल छोटा है। यदि अंकित की आयु 12 वर्ष है तो रमेश की मानसिक आयु आपसे पूछी गई है। अब देखो ऐसे सवाल को निकालने के लिए आपको थोड़ा सा क्या लगाना पड़ेगा, समय। और समय क्या, आपको बस थोड़ा सा ये निकालना है कि चीज को देखो और ध्यान से। मेरे बच्चे एक बात पता चल गया कि रमेश जो है अंकित से दो वर्ष क्या है, छोटा है, और अंकित की आयु क्या है, बारह। तो ऑब्वियस सी बात है रमेश की जो एज हो जाएगी, क्रोनोलॉजिकल एज उसकी कितनी होगी, दस। अब ये कहना चाहते हैं दोनों का जो आईक्यू है वो कितना है, एक सौ बीस है। तो इसका मतलब सवाल का जो जवाब इनटू में सौ आएगा और यहां पर क्या आएगा, 120। अब तुम जैसे बालक जो मेरे होशियार नमूने न हो, तो मैं कहता हूं लगा के निशाना लगाओ, दस एकम दस, दस ढाई सौ, आ गया कितना है दस, दस से इसको डिवाइड कर दो कितना होगा बारह, दस से दस एकम दस, दस दूनी बीस, बारह, और बारह किसके पास है, ऑप्शन नंबर सी के पास। लेकिन तुम्हारे मैथ के पढ़ते निकालते हैं तोते उड़ जाते हैं, तो इसलिए सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर सी। आगे देखो बीस number, Which of the following is not helpful in the development of creativity of child? तो आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा जो है बच्चे डेवलपमेंट है जो हेल्पफुल नहीं है बच्चे के क्रिएटिविटी में, बताइएगा। तो यहां सवाल आता है स्पोर्ट्स में, स्पीच में, स्टोरी टाइपिंग में, या फिर कंस्ट्रक्शंस की एक्टिविटीज में। जी जल्दी जल्दी।
बीस नंबर, और बीस नंबर के बाद मुझे याद आ गया कि कल मैं आपके साथ टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास में भी मिलूँगा भाई, और ये आपके साथ दोपहर में कल तीन बजे होंगी, तो ये CDP टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड एनवीएस में आप आइएगा जरूर, बढ़िया क्लास होगी, एकदम बढ़िया, कुछ नए तरीके से, कुछ नए अंदाज में। फिलहाल आपके सामने मेरा सवाल है जो आ गया है हमारा, कितना था ये वाला नंबर बीस। एचटेट वालों ने दो हज़ार ग्यारह में सवाल पूछा था, और ये बताइएगा जिनके गलत हो रहे हैं प्लीज पढ़ने में ध्यान दीजिएगा, बाकी मैं बता देता हूँ। बीस नंबर का जो सवाल होगा, और बीस नंबर के सवाल में आप जाते स्पोर्ट्स है, स्पीच है, स्टोरी टाइपिंग है या कंस्ट्रक्शंस की एक्टिविटीज है, तो नंबर बीस में मेरे बच्चे याद रखना ये क्या होगा, not a not helpful in the development of creativity of child, कौन सा, तो स्पोर्ट्स होगा, स्पीच होगा, स्टोरी टाइपिंग। और इस सवाल का जब जवाब देंगे तो इस सवाल का जवाब अधिकांश लोगों ने क्या दिया है, B. Oh my god, B B B B B, सब लोग बी ही दे रहे हैं। एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, मैं आपको एक मौका और दे रहा हूं इस सवाल के लिए, बताइएगा जरा। हाँ जी, चलिए खैर देख लेते हैं इस सवाल का जो जवाब है। तो आप में से क्या दे रहे हैं यहाँ, कहना चाहते हैं which of the following is not helpful in the development of creativity of children, कि निम्नलिखित में से क्या बच्चों के सर्जनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है। स्पोर्ट्स जो है वो, स्पीच जो है, स्टोरी राइटिंग जो है, और उसके बाद कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन होगा, स्टोरी राइटिंग होगा, और जो आपका भाषण होगा, क्या भाषण क्रिएटिविटी में नहीं होगा? हाँ देख लो एक बार आप लोग जो सवाल का जवाब दे रहे हो, मैं अभी भी इस सवाल को लेके चल रहा हूं। हाँ चलो देखो, ऐसे सवाल को ना कई बार दिमाग लगाए, अगर स्पीच है तो ठीक है, बस यही एक लॉजिक समझा देता हूं हिंदी इंग्लिश में। होता क्या है कि बहुत बार ना जैसे एचटेट ने सवाल दिया और आपने भी इस सवाल को जवाब दिया, मैं थोड़ा सा वक्त और थोड़ी सी नजर आपके सामने इधर लाना चाहूंगा जो आप ध्यान दें। मेरे बच्चे एक्चुअली में जो भाषण था ना, ये लेक्चर था, L E C T U R E. तो एक्चुअली में जो वर्ड होना चाहिए था वो क्या होना चाहिए था, लेक्चर। इन्होंने क्या दिया, क्योंकि स्पीच तो ऐसी चीज है जिसमें क्रिएटिविटी मायने रखती है। देखिए मैं आपके सामने बोल रहा हूं तो मेरे शब्द जो हैं वो जब जितने बेहतर होंगे वो आपकी तरफ पहुंच ही जाएंगे। तो इस सवाल को समझना था यहां पर कि अगली बार अगर आपके सामने आ जाए तो सवाल का जो जवाब होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी ही होगा। लेकिन जो स्पीच वर्ड है वो क्रिएटिविटी की पहचान देता है, लेकिन जो लेक्चर होता है वो क्रिएटिविटी की पहचान नहीं देता। तो हिंदी में भाषण बोलना और यहां लेक्चर देना तब तो ये बात सही है, लेकिन अगर स्पीच के बारे में बात करोगे तो याद रखिएगा यहां पर इसका ट्रांसलेशन ही गलत था जब पेपर में आया था, तो यहां स्पीच नहीं होगा, यहां इसको क्या लिखना चाहिए था, लेक्चर। तो इन सारी जवाब आसिफ राजा जी आप ना हम्म हाँ प्लीज आप एक साथ ये मैसेज ना करें, मतलब जो मेरा बच्चा पढ़ने के लिए आता है प्लीज थोड़ा पढ़ने पे ध्यान दीजिएगा, ये उल्टे सीधे काम मत किया करो यार, ठीक है। जो भी है मैं आपके साथ जुड़ा हुआ हूं हमेशा, तो एक बार मैसेज कर दो मुझ तक पहुंच जाता है। चलिए नंबर 21 पर आपके सामने आ गया, और नंबर 21 पर जो आपके सामने आया वो है आपके सामने क्या 21 का, कि maximum participation of student in teaching is possible through the following method, कि सबसे ज्यादा संभव किसके साथ होता है अधिक से अधिक भागीदारी, जो आप निम्नलिखित विधि में से किस विधि में आप बच्चों को ज्यादा से ज्यादा यूज। आसिफ राजा जी को थोड़ी देर के लिए शांत किया जा सकता है? आसिफ खुद शांत हो जाओगे भाई, मेरे को शांत कराना पड़ेगा दोस्त। नहीं, निगेटिव मार्किंग बेटा नहीं है दिलीप, चलेगा। नया नंबर जो आपके सामने आया बहुत बढ़िया स्पीड के साथ। देखो यहाँ पर मैक्सिमम पार्टिसिपेशन की बात कर रहे हैं तो किताबों में तो मैक्सिमम होगा नहीं, लेक्चर अभी गलत बताया, ये नॉन विजुअल। अरे यार हम लोग आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ बात करेंगे, तो जो <clears throat> कन्वर्सेशन होगा वो हमेशा क्या होगा, बेस्ट होगा, और कन्वर्सेशन इसका जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। नया नंबर सीटेट फरवरी 2014 में, 2014 में एक डिसऑर्डर है जो रिलेटेड है लैंग्वेज के कॉम्प्रिहेंशन से, वो कौन सा होता है फटाफट, एप्रेक्सिया, डिसलेक्सिया, अफेसिया या फिर अफेजिया, बताइएगा जल्दी। नंबर 22 ऑप्शन नंबर ABCD 22 का जवाब। देखो अगर किसी ने नॉर्मली रीडिंग वाला बोला होता ना, अच्छा एक चीज और बता दूं, जहां पर DYS लिखा होगा और जहां पर ए लिखा होगा, ए का मतलब होता है एब्सेंट, एब्सेंट का मतलब है एब्सेंस, इसका मतलब वो चीज क्या है, अनुपस्थित है, वो चीज क्या है, अनुपस्थित है, और अनुपस्थित चीज का मतलब हुआ कि इसका मतलब वो अब ठीक नहीं हो सकती। और जो डिसलेक्सिया DYS लिखा होगा वो क्या है, डिसऑर्डर है, और जो डिसऑर्डर है उसको क्या किया जा सकता है, इंप्रूव किया जा सकता है। तो एक बात हमेशा याद रखिएगा, ए और डी में एक ही फर्क होता है कि ए को कभी सही नहीं किया जा सकता, डी को सही किया जा सकता है। लेकिन अगर यहां पर डिसलेक्सिया होता तो वहां पर रीडिंग का होता, लैंग्वेज के साथ जब भी जाएगा वो किसके साथ जाता है, अफेजिया, और जो है आपके साथ ऑप्शन नंबर डी। नया जो बी टेट वाला सवाल आया दो, आ, तेईस नंबर कि नेशनल करिकुलम 2005 सजेस्ट करता है which of the following examination reform, बताइएगा कौन से रिफॉर्म को बताता है आपका एनसीएफ। पहला क्लास 10 एग्जामिनेशन ऑप्शनल होने चाहिए, state level exam to be conducted at different stage होना चाहिए। उसके बाद कहता है कंपेरेटिव जो कंपिटिटिव आपकी क्या होनी चाहिए, एंट्रेंस एग्जाम होने चाहिए, और सारों के सारा होना चाहिए ये। जी नंबर बताएं, नंबर 23, बहुत बढ़िया।
चलिए इस सवाल का जवाब एकदम आप फर्स्ट क्लास तरीके से बहुत बेहतरीन देने, भाई बहन बंधुओं, गलत जवाब है। सरकारी लग रहा होगा ना, जहां लालची लोगों मेरे को पता था, हो गया। ऐसे स्वैग नहीं करने का, ऐसे स्वैग नहीं करने का। अब देखो इस सवाल का तुम्हें लपेटे में ले गया ना मैं, मेरे को पता था बेटा, बहुत दिन हो गए थे फंसाए बिना तुम्हें। आगे ना, सारे लोगों ने इस सवाल का जवाब D D D D D दिया, और देखो सत्तर प्रतिशत लोगों ने इस सवाल का जवाब डी दिया। सत्तर प्रतिशत लोगों ने इस सवाल का जवाब क्या दिया है, डी दिया है। और जो डी दिया है वहां तुम फंस गए आज बेटे। क्या देखो सवाल, अरे मैं तुम्हारे जैसा नहीं हूं, तुम मेरे जैसे, ये तो देखो नालायक हो। The National Curriculum Framework 2005 suggest which of the following examination reforms. किसको कहता है? वो कहता है क्लास सिक्स के एक्स के जो जो टेंथ के एग्जामिनेशन है वो ऑप्शनल होने चाहिए। जी हाँ, स्टेट लेवल एग्जाम, अरे नालायक हो, गधो, बेवकूफ हो, किसके बारे में बात कर रहे हैं? नेशनल। यहाँ पे क्या लिखा है? स्टेट। फंस गए ना, तो इसलिए क्या होगा? गलत। और एक बात बताओ, कंपटीशन की बात हम कभी कहते हैं, हैं? लेकिन तुम्हें क्या है, तुम्हें तो लगा कि ऑल ऑफ these आ गया, आज सरकारी जवाब हो गया ना, सारों के सारों का हैप्पी बर्थडे हो गया आज, है ना। यो आजकल मेरे को इस क्लास लेने, मैंने कहा ना ये क्लास ना अलग ही अंदाज में जाएगी अब, इसमें तुम्हारी ना बिल्कुल टाइम टाइम पाई पाई फिक्स कर दूंगा। और अगर इस बार तो कल से ना अगर तुम्हारी श्रद्धा हो गई तुम कुछ जानोगे, कोई पेटीएम नंबर है कि किसी गरीब का? गरीब का मतलब जिस इंसान का मदद हो जाए, वे ध्यान रखियो, तेरा नंबर <laughs> दे दो ना, फोन आएंगे तेरे पास मेरे से लेके सर से बात करवा दो, ठीक है। तो इस सवाल का जवाब होगा ऑप्शन आगे समझ में हाँ या ना? आया समझ में हाँ या ना? बताओ जल्दी। अरे बेटा कंपटीशन नहीं होता, आज तक एनसीएफ ने कभी कंपटीशन के बारे में बात करी नहीं, और जब नेशनल लेवल है तो स्टेट क्यों चलेगा? तो इसलिए सवाल का जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। चलो आगे बढ़ो नए सवाल की तरफ। ये रहा नया सवाल। नया सवाल के आने से पहले प्रचार, और अगर तुम्हें CDP के क्वेश्चन चाहिए या हिंदी इंग्लिश एनवीएस किसके भी, तो CDP के क्वेश्चन के बेटा इक्कीस सौ क्वेश्चन प्लस है इसमें, तुम चाहो तो ले सकते हो, ये वाली अमेज़न पर अवेलेबल है। चलो आगे देखो, नंबर 24, by which determinations of curriculum has included idealism. DSSB PRT 2019 का पेपर है ये, जिसने आपसे पूछा है कि पाठ्यक्रम में किस निर्धारक द्वारा आदर्शवाद को शामिल किया गया है। जी गोलगप्पा तुम्हारा नंबर दे दूं? चलो नया सवाल, 24 नंबर का जवाब दीजिएगा, ऑप्शन नंबर एबीसीडी में किसके साथ जाएगा? 24 का जवाब क्लास के आखिरी में बताना कैसे लगी आज की क्लास।
नहीं बेटा बीएड होना चाहिए अंकित। नंबर 24 का जवाब ऑप्शन नंबर एबीसी। 24 का जवाब जो होता है बेटा एक क्या है, साइकोसोशल है, फिलोसॉफिकल है और साइकोलॉजिकल है, सोशल। अरे आइडियलिज्म वाले सिर्फ एक पर बात करते, फिलोसॉफी बात ही खत्म यार। तो मैं नहीं भी बता तो बी जवाब है। यहाँ दिमाग में रखना, जो आपके रिसर्च से या उससे आए ना फिलोसॉफी से सवाल आए तो नंबर बी पे ले जाना। ये देखो भाई सीटेट का सवाल है आपके सामने। Reena always think of varied solution for any problem given in the class, this is the characteristics. और रीना कक्षा में दी गई किसी भी समस्या को सुलझाने के लिए अलग अलग तरीके से, मतलब वो बच्ची जो है किसी एक चीज पर फोकस नहीं करती, अलग अलग चीजों पर फोकस करके सवालों का जवाब देती है। तो आपको ये बताना है जो हमारी बच्ची है ये किस प्रकार की बच्ची है, बताएं जरा। डाइवर्जेंट थिंकिंग, डायन, परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट, बहुत बढ़िया भाई, शाबाश। तो इस सवाल का जवाब डाइवर्जेंट थिंकिंग जिन्होंने दिया है वो बिल्कुल एकदम सही है। आगे देखो भाई ने number 26, in a lively classroom situation there is likely to likely to be, एक सजीव कक्षा स्थिति में निम्न में से सबसे अधिक संभावित चीज क्या होती है? हरियाणा टेट के पेपर का सवाल है, पूछिएगा और बताइएगा क्या होगा। देखो मतलब अगर कोई क्लास, अच्छा एक बात बताओ, मतलब तुम लोगों को वैसी क्लास चाहिए मैं आऊं आंसर बताऊं निकल जाऊं, तुमसे बात भी ना करूं, चुपचाप आऊं चुपचाप चला जाऊं, और फिर तुम मेरे को मैसेज बड़ा रूड मास्टर है, I don't like this. लेकिन एक लाइव क्लास क्या होती है, जिंदा क्लास। जिंदा क्लास मतलब तुम मुर्दे नहीं हो, मैं मुर्दा नहीं हूं, हम दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, बात, इंटरेक्शन कर रहे हैं। इसका मतलब हम दोनों का बीच में क्या है, कन्वर्सेशन चल रहा होगा। और जहां बेटा कन्वर्सेशन चल रहा होगा, इसका मतलब वो जो कहना चाह रहा है इन अ लाइवली क्लास, मतलब जो लाइव क्लास है जिसमें टीचर और स्टूडेंट दोनों के दोनों क्या है, जिंदा है, तो वो अगर काम कर रहे होंगे तो लाउड डिस्कशन कर रहे होंगे दोनों एक दूसरे, ओकेजनल रोड, मतलब अचानक से जैसे सुबह सुबह नहीं होता वो तुमने देखा होगा, आ, आपके घरों के बाहर जो पार्क होंगे, हा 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 ऐसे चिल्लाते। भगवान कसम एक दिन की बात बताऊं, मैं वैसे ही सुबह सुबह चला गया और मैं, मेरे को पता नहीं था, तो वो ग्रुप में बैठे हुए थे चार पांच, और मैं ऐसे ही सुबह सुबह जा रहा, तो सुबह सुबह जैसे यूं चल रहा था और एकदम से भाई उन्होंने हाँ हाँ करा, भगवान कसम ऐसे अपनी जमीन से ना कम से कम दो फीट ऊंचे उठ गया था, वो तो नीचे गिरा नहीं है, मतलब इतने गंदे तरीके से वो चिल्लाए थे। और उसके बाद मेरी तरफ देख के मुस्कुराए फिर दोबारा। मैंने कहा अंकल जी तुम पहले ही मुस्कुरा रहे थे, हमारी तो हार्टबीट निकाल दी थी तुमने। तो बहुत सारी चीजें होती हैं भाई। हाँ पता नहीं बाबा रामदेव क्या क्या सिखा के जाएंगे। नंबर 26 ऑप्शन नंबर एबीसीडी, और 26 का जो जवाब तुमने दिया होगा वो होगा बेटा क्या है कि जो फ्रीक्वेंट होगा टीचर स्टूडेंट डायलॉग बराबर क्या होगा, सबसे बढ़िया कि फ्रिक्वेंटली क्या कर रहे होंगे, एक दूसरे के साथ क्या कर रहे होंगे, बात कर रहे होंगे। तो इसलिए सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखो नया सवाल नंबर 27, 27 नंबर का जो जवाब है, dash is a term used to describe a set of basic skills acquired through learning. और ये सवाल आपके पेश है खिदमत में सुपर टेट की तरफ से। तो सुपर टेट की तरफ से एक सवाल आया भाई, बताओ जरा सुपर टेट वालों को कितने पढ़े लिखे हो तुम। हाँ जी, बहुत बढ़िया। तो नंबर आपके सामने यहाँ है, अब बताइएगा जरा। तो यहाँ नंबर 27 का जो जवाब है बिल्कुल सही है। और 27 का जवाब क्या होगा, ये बेटा किससे रिलेटेड है, लाइफ स्किल। सो सुपर टेट की लाइफ स्किल के बाद नया सवाल नंबर जिसका 28 है, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। The filtration theory of education is given by D triple S B P R T 2018 का सवाल है। जो फिल्ट्रेशन निष्पंदन जो सिद्धांत होता है, निष्पंदन जो सिद्धांत है वो, तो जरा हमारे डी ट्रिपल एस बी वाले और केवीएस वाले बच्चे तैयार रहे ऑफलाइन वाली क्लास में। ये ऑफलाइन की क्लास जो इनके साथ होने वाली है हमारे इस शनिवार या रविवार में, जिसमें आप हमारे साथ देखेंगे 100 प्रश्न, जिसमें आप देखेंगे लर्निंग के सवाल, और जिसमें आप सवाल देखेंगे आरटीई के सवाल, एनसीएफ के सवाल, और साथ साथ में बहुत सारे सवाल। तो चलो जवाब दीजिएगा नंबर 28 का आपके सामने क्या होगा जी। तो 28 को बेटा याद रखना, इस सवाल का जो जवाब होगा, तो 28 फिल्टरेशन जो था ये इसके बारे में आया था लॉर्ड मैकाले। कौन आए थे? लॉर्ड मैकाले, जो आपके सामने ऑप्शन नंबर क्या है, जिसे आप मैकाले मिनट के नाम से जानते हैं। 29 आपके सामने राजस्थान टेट का जो सवाल है, right to education and compulsory जो वो आया था, एक्ट आया था, no teacher can be employed for which of the following work, कि कोई भी टीचर किस काम में नहीं लगाया जा सकता, ये पूछा गया था। तो जो यहाँ जी, तो यहाँ पर इस वाली बात के साथ और जो मेरे से स्टोरी सुनते हैं उन्हें रोज अपनी जिंदगी की कुछ सच्ची जो सजीव घटनाएं हैं तो इस क्लास में सुनाता रहता हूँ इस कार्यक्रम के दौरान। नंबर 29 का जवाब दो, और 29 का जवाब होगा बेटा याद रखना, वो डिजास्टर मैनेजमेंट में जा सकते हैं, इलेक्शन में जाते हैं, सेंसस मतलब जनगणना में, लेकिन वो दो बूंद जिंदगी के में नहीं जाते, मतलब पल्स पोलियो अभियान में किसी भी टीचर की ड्यूटी नहीं लगाई जाती। इसलिए सवाल क्या होगा, ऑप्शन। अच्छा, ये सारे के सारे सवाल बेटा आपको टेलीग्राम चैनल ADHYAYANMANTRA पे शेयर कर दूंगा मैं, मतलब ये जितने भी सवाल होंगे ये सारे के सारे जो होगा अभी जैसे क्लास खत्म होगी ADHYAYANMANTRA के ये जो टेलीग्राम चैनल पर आपको अवेलेबल हो जाएंगे जी। आगे बढ़ेंगे, नंबर 29 के बाद 30 नंबर ये रहा, और 30 कहता है national education policy 2020 propose inclusion of dash and dash for assessment of children. CTET 2021 का पेपर 2 का सवाल है, पूछना चाहता है ये वाली बात कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 बच्चों के मूल्यांकन के लिए डैश और डैश के समावेश को प्रस्तावित करती है, वो क्या होगा? ग्रुप वर्क को, self assessment, project, standard test, standard test portfolio, norm reference और क्राइटेरियन। बताइएगा किसका जी।
सर ये लोग गुस्सा नहीं करते तो, ये लोग लाइक नहीं करते तो आपको गुस्सा नहीं आता ना? बिल्कुल भी नहीं आता। तुम अपना काम, देखो मैं अपना काम पूरी शिद्दत ईमानदारी के साथ करता हूं, मैं जान तुम नहीं करते वो तुम्हारी शिद्दत है ईमानदारी। तो गुस्सा, अब जो अपने आप को एनालिसिस नहीं करेगा उस सवाल का जवाब भी नहीं देगा। तो लाइक करना तुम्हारा काम है, आओ करो ना करो वो भाई तुम पे है, उसके लिए कोई जबरदस्ती तो हो नहीं सकती। ठीक है, नंबर तीस का जवाब मेरे बच्चे जब जाओगे बिल्कुल सही लगाओगे, वो क्या होगा? ग्रुप वर्क और सेल्फ असेसमेंट, यही है सवाल का सही जवाब। तो आप ग्रुप वर्क में करेंगे, समावेश को क्या करती है कि आप ग्रुप में काम करें और सेल्फ असेसमेंट पर बात करें। आज की क्लास यहीं खत्म हो जाएगी, बाकी किताबें मिल जा रही हैं और कल दोपहर में एक स्पेशल क्लास मिलेगी भाई आपको। क्या है ये वाली हिचकी आ रही है यार, तीन बजे, और टीजीटी इंग्लिश के साथ आपको मिलेंगे तिवारी सर, जो मिलेंगे आपको चार बजे। ठीक है, तो भाई कैसी रही आज की क्लास और क्या है आपका स्कोर, फटाफट बताओ। मस्ती मजाक आया कि नहीं आया बताओ जरा। बहुत बढ़िया, जो पहले लाइक कर देते सर, सर मेडिटेशन करते इसलिए नहीं गुस्सा करते ना, पगली ऐसे धर्म कांड के काम नहीं करता मैं। किताब बेटा अमेज़न से मिलते हैं, ADHYAYANMANTRA की सारी किताबें अमेज़न से मिलती हैं। ठीक है भाई, आगे समझ में स्टोरी सुना तो दी थी बाबा जी को कूदने वाली। चलेगा, आज की क्लास आशा करते हैं अच्छी लगी होगी बेटा। मिलेंगे फिर कल दोपहर में तीन बजे, फिर शाम को स्कोर चेक करना। पीडीएफ ADHYAYANMANTRA टेलीग्राम चैनल पर अभी मैं शेयर कर देता हूं। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो। Tata bye bye, good night, bye.